Denmark में salaries बहुत अच्छी है, अगर every salary को देखा जाए तो 45481 Danish Krone है, और अगर हम इसको euros में convert करके देखते हैं, तो तक्रीब में 6100 euros बनते हैं, और अगर minimum salary को देखा जाए तो ये 17000 Danish Krone हैं, और इसको भी अगर euros में convert करते हैं, तो इस तक्रीब न 280 euros बनते हैं, इसी वज़ा से यहां पे quality of life भी काफी high है Hello friends and welcome back to काशान नवीत लॉग दोस्तों अमीर है आप सब हैरियस से होंगे मैं भी यहां पे हैरियस से हूँ दोस्तों आज जिस मुलक के बारे में बात होगी वो ना सिरफ योर्पियन, शेंजन, नौर्डिक बलके Scandinavian region का भी एक एहम रुकन है दोस्तों आप में से बहुत सारे दोस्त जानते होंगे जो नहीं जानते होंगे उनको बताता चालता हूँ कि Scandinavian मुमालिक में तीन मुमालिक आते हैं जिसमें Norway, Sweden और Denmark शामिल है Scandinavian model दूसरे योर्पियन मुमालिक से थोड़ा सा different है इस पर फिर कभी बात करेंगे और Scandinavian में मजूद हर मुल्क की करंसी भी अपनी करंसी है जिसको करोन कहा जाता है अगर नार्वे है तो नार्वेजियन करोन कहलाए जाएंगे अगर Denmark का नाम दिया जाए तो Danish करोन और अगर Sweden की बात की जाए तो ये करंसी Swedish करोन कहलाई जाएगी दोस्तों मैं बात करने जा रहा हूँ इनी तीन मुमालिक में से एक मुल्की जिसका नाम Denmark है और इसकी टोटल पापुलेशन 2022 के मकाबले में जस्त.49% के रेट के साथ बढ़ कर 2023 में 5.9 मिलियन है जो के पाकिस्तान के एक शहर लाहोर की अबादी के हाफ से भी कम है इसके हमसाया मुमालिक में Sweden, Germany और नार्वे शामिल है जबके यहां का कैपिटल कोपनहेगन है Denmark के passport की ranking को देखा जाए तो यह fourth number पे है इसका मतलब है कि आप 188 188 कंट्री में visa free travel कर सकते हैं इसके अलावा Denmark दुनिया का second happiest country है after Finland यहां पे language Danish बोली जाती है जबके English भी बहुत commonly बोली जाती है इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि यहां पे foreign workers की total तादाद 3,70,000 के करीब है जो कि total workforce का 12% है डेन्मार्क में भी यूरोप के दूसरे मुमाले की तरह लेबर शाटे चल रही है और इस फेट का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि 2022 के अदाद शमार के मताबिक डेन्मार्क में operate करने वाली 42% companies को recruitment में challenges पेश आ रहे हैं अब बात करते हैं कि डेन्मार्क में किन शोबों की सबसे ज़्यदा जरूरत है तो ये जानने के लिए किन शोबों की shortage चल रही है डेन्मार्क की government ने एक positive list इंटर्ड्यूस करवाई है जो कि हर साल 1 जनर्री और 1 जुलाई को update होती है Danish government का इस list को introduce करवाने का मकसद यह है कि वो foreign workers जिनके पास experience है, skills है या फिर ज़रूरी तालीम है वो apply करें और डेन्मार्क आ जाएं ताके वो डेन्मार्क की labor shortage को पूरा कर सकें foreign workers की असानी के लिए इस positive list को भी दो categories में divide किया गया है पहली the positive list for people with higher education and secondly the positive list for skilled workers और अगर इन दोनों list को देखा जाएं तो almost 200,000 jobs available है यानि के 2,000,000 jobs available है और अगर skilled category की jobs को देखें तो इसमें जो most common jobs available है उसमें sales consultant है, property managers है, import and export employee है, forman है, plumbers है, logistics से तालुक रखने वाले अफराद की यहां पे जरूरत है chefs है, office assistants की यहां पे जरूरत है, shopkeepers है, gardeners है, bricklayers है, carpenters है, painters है, drivers है, electricians है, warehouse में काम करने वालों की यहां पे जरूरत है, cashiers की यहां पे जरूरत है, और अगर highly skilled workers की category को देखा जाए तो इसमें सबसे पहले doctors है, pharmacists है, nurse है, physiotherapists है, IT professionals है, biologists है, engineers है, dentists है, accountants है, economists है, दोस्तों, Denmark में salaries बहुत अच्छी है, अगर every salary को देखा जाए, तो 45,481 Danish crowns है, और अगर हम इसको euros में convert करके देखते हैं, तो तकरीपन 6,100 euros बनते हैं, और अगर minimum salary को देखा जाए, तो यह 17,000 Danish crowns हैं, और इसको भी अगर euros में convert करते हैं, तो तकरीपन 280 euros बनते हैं, comparatively दूसरे European countries से salaries बहुत अच्छी हैं, और इसी वज़ा से यहां पर quality of life भी काफी high है, आल्दो की यहां पर tax rate दूसरे European countries की निस्बत थोड़ा सा high है, average tax rate यहां पर 35.5%, अब बात करते हैं, कि आप job कैसे apply करेंगे, तो इसके लिए Danish government ने एक official portal बना रखा है, जिसे jobs in Denmark कहा जाता है, उसका address भी आपको screen पर नजर आ रहा है, आप यहां पर जाके jobs apply कर सकते हैं, इसके अलावा भी आपको different links मैं description में दे दूँगा, आपको screen पर भी different links नजर आ रहे हैं, आप यहां पर भी जाके अपनी job apply कर सकते हैं, job apply करने के लिए जो documents आपको required होंगे, उसमें सब आप से पहले आपका CV जो कि European format पर बना हो, उसके लिए मैं link description में दे दूँगा, बहुत ही easy है, आप खुछ से बना सकते हैं, Europass पर जाके आपका cover letter साथ होना चाहिए, आपकी statement of purpose होना चाहिए, साथ आपके academic certificates, आपके diplomas, आपने कहीं से training ली हुई है, वो आप साथ attach कर सकते हैं, आपका experience letter यहाँ पे बहुत matter कर सकता है, आपको job दिलवाने में, दोस्तों अब आप इन documents के साथ दी गई websites और portals पे जाके अपनी job find करना शुरू कर दें, और ऐसा नहीं है कि 2-4 applications के बाद आपको job मिल जाए, इसमें ज्यादा time लग सकता है, क्योंकि यह job सिरफ India, Pakistan, Bangladesh, नेपाल या UAE में रहने वाले लोगों के लिए नहीं open होती, बलकि पूरी दुनिया से लोग यहाँ पे apply कर रहे होते हैं, it means कि जब आप internationally किसी जगह पे apply करते हैं, तो वहाँ पे competition tough होता है, इसलिए आपने documents को बड़े अच्छे तरीके से prepare करके, किसी भी job के लिए apply करना ह और मायूस नहीं होना, बलकि आपने regular apply करते रहना है, ऐसी बहुत सारी examples हैं, जहां पे दोस्तों ने अपने मुल्क में रहकर ही internationally अपनी jobs को secure किया है, कुछ तिन पहले ही मुझसे एक subscriber दोस्त ने राप्ता किया, कि उनकी job हो चुकी है, और वो work permit के process में है, तो उनको work permit के ल तरह से अपनी job secure कर सकते हैं, थोड़ा मुझकिल हो सकता है, लेकिन नमुम्किन नहीं है, आप continuously try करते रहें, तो obviously आपको employers और recruiters की तरफ से reply आएगा, और आपकी job भी होगी, और आपका visa भी लग जाएगा, दोस्तों अगर आप Denmark में job offer लेने में कामयाब हो जाते हैं, तो आपको minimum work permit चार साल का मिलेगा और इसका processing time one month है, और इसके जो application fees है, वो 4670 Danish crowns है, आप बात करते हैं कि आपने visa के लिए apply कैसे करना है, अब आपके पास job offer आ चुकी है, secondly आपने अपनी job को positive list की category में देखना है, कि क्या वो उस category में आती है कि नहीं आती है, तीसरे नमबर प website जिसे Siri कहा जाता है, उसकी website पर जाके आपने case ID क्रियेट करनी है, आपका चोथा step आपकी fees को pay करना है, जो मैं आलड़ी बता चुका हूँ कि 4670 Danish crown है, 4670 Danish crown है, आपको बता देता हूँ कि आज 28 नमबर 2023 के rates के मताबिक एक Danish crown पाकिस्तानी 41 रुपीज के बराबर है, और Indian 12.23 3 रुपीज के बराबर है, फीज पे करने के बाद आपने अपने सारे documents को एकठा करना है, और visa application farm के साथ उन्हें submit करवा देना है, विज़ा अपलाई करते हुए जो documents आपको required होंगे, उसमें सबसे पहले आपका passport आता है, जिसकी minimum validity मैं हमेशा कहता हूँ, two years होनी चाहिए, secondly आपकी passport size photographs, thirdly आपका job offer letter, fourthly आपकी health insurance, अब जब आप ये सारे documents अपने visa application farm के साथ जमा करवाते हैं, तो एक माह के बाद आपको work permit चार सार के लिए issue कर दिया जाता है, दोस्तों ये आज की वीडियो थी, उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर ऐसा है तो इस वीडियो को like कीजेगा, अपने दोस्तों के साथ share भी कीजेगा, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe जरूर कीजेगा, फिर मुलाकात होती है एक नई और informative वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना धेर सा हया रखिएगा, मुझे इजाज़ते हैं, खुदा हाफ कीजेगा, तक कीजेगा, खुदा मुझें ग aumentar चैनल पर चैनल का दया हैं, और चैनल को नवझे खूल Nut liberty हैं, उगिए खभयों तोफशी्र हैं, गजगर का री Moonants मुझे Schl accordance लाने हैं, आाई पक्ला पहसे ही जब कर ख界 अपम दो साभवां से व weapon